हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं संध्या। ये सुबह सुबह का टाइम है और ये देखिए बेगम बहार के फूल, इनके साथ आप लोगों को हैप्पी गुड मॉर्निंग। ये देखिए कितना खूबसूरत ब्लूम कर रहा है ये, ये देखिए। और ये देखिए बोगनविलिया, ये इसमें एक भी पत्ती नहीं है और फूल देखिए, छोटा सा प्लांट है, इसको मैंने कटिंग से तैयार किया था। फ्रेंड्स, मैंने कुछ चीज़ें खरीदी हैं, कुछ shopping की हैं, चलिए मैं आप लोगों को वो शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ। ये देखिए कुछ चीज़ें मैंने shopping किया है। ये देखिए ये वर्मी कंपोस्ट है, इसमें से तो मैंने यूज भी कर लिया है। और ये नींबू का प्लांट है, बारहमासी नींबू आते हैं इसमें। इसमें भी देखिए छोटे छोटे फ्रूट भी लगे हुए हैं। ये, ये देखिए, ये। और एक ये प्लांट है, एक ये सदाबहार का मैं लेके आई, ये कलर मेरे पास नहीं था। देखिए देखिए ये भी नींबू का प्लांट है। मुझे मैं मुझे इसकी पत्तियां बहुत अच्छी लगी थी, मैं पत्तियों के वजह से इसको परचेज़ करके लाई हूँ। और नींबू भी नर्सरी वाला जो था वो बता रहा था कि नींबू भी इसी कलर में इसका आएगा, तो मैंने कहा तब तो बहुत अच्छी बात है। ये देखिए कितना खूबसूरत है ये। अगर इसमें नींबू नहीं भी आएगा तो इसे गमले में लगा दिया जाए तो कितना खूबसूरत लगेगा। इसकी पत्तियां वेरिकेटेड हैं। ये और ये तीन प्लांट उसने मुझे फ्री में दे दे, दे दिए। ये डिफरेंट बेकिया का दे दिया उसने ये, और कह रहा था कि अच्छी मिट्टी बनाकर पॉटिंग, अच्छी पॉटिंग सॉइल बनाकर आप इसे लगाएंगे तो ये चल पड़ेगा। तो मैं इसको ले आई। ये कैक्टस दे दिया है कुछ इस हालत में। ये वेरिकेटेड वाला मनी प्लांट है, इसकी पत्तियाँ कुछ ऐसी हुई। ये देखिए इसमें घास देखिए, इसको मैं हैंगिंग प्लांटर में लगा दूँगी ये। और ये देखिए ये तीन जो प्लांट है उसने मुझे फ्री में दे दिया है। ये ये सामान मैं, ये चीज़ें मैं परचेस करके लाई हूँ और इनको धीरे धीरे मैं गमले में रिपोर्ट करती रहूँगी, रिपोर्ट करती रहूँगी, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ये देखिए बाकी चलिए मेरे Garden के कुछ फ्लावर देख लीजिए, मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। ये देखिए गुले दाऊदी, ये खिलते जा रहा है, इसकी बर्ड्स देखिए, ये ये देखिए ये सदाबहार कितना खूबसूरत लग रहा है। बाकी टर्टल वाइन देखिए, मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। ये बोरफिया मिली, देखिए बिल्कुल गुलदस्ते जैसा लग रहा है ये। ये देखिए बाकी टाइगर रोज़ देखिए कितना खिला हुआ है। अब इसका साइज़ छोटा हो जाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि इसका सीज़न अब जा रहा है, लेकिन खिलता ये सालों भर है और गजब का खिलता है। और बर्ड्स देखिए ये भी आई हुई है, ये भी आई हुई है। और इधर देखिए ये साइज़ छोटा है लेकिन अच्छा खासा ब्लूम कर रहा है। ये देखिए ये बर्ड्स इसकी।
ये ये देखिए, ये येलो रोज़ में भी बर्ड्स आई हुई है। एक ये है और एक ये है ये है और एक ये है। और ये देखिए, डार्क मैरून कलर का फूल, ये बर्ड्स आ रही है। एक टाइगर रोज़ ये है, ये ये भी छोटा ही खिल रहा है, लेकिन इसमें बर्ड्स खूब आ रही हैं। ये देखिए, एक ये, एक, दो, तीन, एक ये चार और पाँच, ये पाँच, ये छः, ये देखिए इधर आ रही छः, सात, आठ, नौ, पूरी नौ बर्ड्स आई है। इसको लेके दस, ग्यारह, इसको लेके ग्यारह आई हुई है, ग्यारह बर्ड्स है इसमें। ये देखिए खिला हुआ है फूल, खिलते जा रहे हैं, खिलते जा रहे हैं। बाकी छोटा सनफ्लावर ये भी खूब खिल रहा है। ये देखिए, ये भी खिलने में लगा हुआ है अभी भी। अच्छा, ये सदाबहार देखिए, ये देखिए कितना खिला पड़ा है, पूरा भरा पड़ा है। ये देखिए बिल्कुल गुलदस्ते जैसा एकदम। ये ये देखिए, ये गुड़हल का प्लांट मैंने इसको कटिंग से तैयार किया था, इसमें भी बर्ड्स आने लग गई। ये देखिए, ये बाकी ये पिटूनिया, ये भी देखिए खिलते ही जा रहे हैं। जी, बिगोनिया में भी फूल आने लग गए। ये देखिए, शायद इसने मेरी बातें सुन ली होंगी कि इस साल तो मुझे ये फूल देने से रहा, अब ये खिलने लग गया है ये। ये देखिए, बाकी बेगम बहार का तो मैंने स्टार्टिंग में ही आप लोगों को फूल दिखा दिए थे। ओके फ्रेंड्स, ठीक है, इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करूँगी। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर ये थोड़ा सा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो की आने वाली हर नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। अपने इन्वायरमेंट को क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। Okay friends, bye.